गुलाब का पौधा जो गर्मियों में बिल्कुल सूखने लगा था, अभी आपके पौधे में भी इस तरीके की ग्रोथ होने लगी होगी। नई नई शूट्स आने लगी हैं नई नई लीव्स आने लगी हैं। लेकिन अब इसके बाद क्या करना है, कौन सा खाद देना है और इन शूट्स को आगे लेकर कैसे जाना है? कई बार क्या होता है कि पत्तियाँ तो निकलती हैं, लेकिन फिर वो धीरे धीरे सूख जाती हैं और आपके पास भी यदि गुलाब का पौधा होगा तो ये चीज़ एक्सपीरियंस किया होगा आपने कि पत्तियाँ न्यू निकलने के बाद सूखना शुरू हो जाती हैं। तो बरसातों में अक्सर ये वाली प्रॉब्लम देखने को मिलती है। ये मेरा वही बटन रोज़ का प्लांट है जिसे मैंने अच्छे से मल्च कर दिया था, वीडियो शेयर भी किया था आप लोगों के साथ। इस तरीके से इस पौधे को मैं बचा पाई। गर्मियों में जिन लोगों ने भी मल्चिंग की होगी, बहुत हद तक उनके पौधे बच भी गए होंगे। तो गुलाब के पौधे को यदि आप रिपॉट करना चाहते हैं, पहले से है ये पौधा आपके पास और रिपॉट करना चाहते हैं तो अभी सही टाइम में कर सकते हैं। लेकिन रिपोर्टिंग के तुरंत बाद आप धूप में नहीं रखेंगे, बारिश के पानी में रख सकते हैं। और किसी भी डीप कंटेनर में लगाना चाहिए गुलाब को, यानी कि इसकी जो जड़ें होती हैं वो थोड़ी सी डीप जाती हैं तो अच्छा परफॉर्म करती हैं, अच्छे से फ्लावरिंग करती हैं। गुलाब एक हैवी फीडर होता है तो यदि न्यू पॉट आप लगा रहे हैं, न्यू पौध लेकर के आ रहे हैं तो इस बात का विशेष ध्यान रखिए कि यदि आप 30 परसेंट गार्डन सॉइल लेते हैं तो बराबर मात्रा में ही आप कंपोस्ट लीजिएगा, यानी 30 परसेंट कंपोस्ट भी ले लीजिए 20 परसेंट कोकोपीट या सैंड मिला सकते हैं और बाकी के 20 परसेंट में आप बोन मिल या कैल्शियम युक्त कोई भी खाद इसे देना ना भूलें। कैल्शियम गुलाब के लिए बहुत ही अच्छा होता है। और यदि पहले से है ये पौधा आपके पास या ज़मीन में भी लगा हुआ है तो ये जो खाद मैं आपको बता रही हूँ, इसे ज़मीन में चारों तरफ से गुड़ाई करके आप दे सकते हैं। जब इसमें न्यू शूट्स आती हैं तो खाद देने की ज़रूरत पड़ती है और इसके बाद नवंबर, दिसंबर, फरवरी तक फ्लावरिंग का टाइम होगा तो पंद्रह पंद्रह दिनों पे फर्टिलाइज़ करना है। तो दो तरीके का खाद मैं आपको बता देती हूँ, एक जिसे आप तीस दिनों पर देंगे और एक वो खाद है जिसे फिफ्टीन डेज़ पर देंगे। देखिए ये मुसेंडा का पौधा था और बिल्कुल ख़राब होने लगा था गर्मियों में, अब न्यू शूट्स आ रही हैं। तो हर वो पौधा जिसमें कि न्यू शूट्स आ रही हैं उनको आप खाद ज़रूर दे दीजिए, क्योंकि बरसात में कल ही मैंने आपको बताया था पानी ओवरफ्लो होने की वजह से खाद वगैरह सब कुछ निकल जाता है सॉइल से। तो यदि फ्लावरिंग का टाइम है उस पौधे का तो उसे खाद आपको देना पड़ेगा। आपको क्या करना है, डीएपी ले लीजिए और आप ले लीजिए Vermicopost और इसमें neem khali मिलाना ना भूलें, क्योंकि जिनके गुलाब की जो डंडियाँ काली हो रही हैं, जिन्होंने कटिंग लगाया था, आज ही मेरे किसी व्यूअर ने बोला था कि कटिंग अच्छी चल रही थी लेकिन अब डाईबैक जैसी दिखने लगी है। तो लगातार बारिश में ये वाली प्रॉब्लम होती है। लगातार बारिश में आप अपने पौधे को ना रखें, आप हटा करके शेड में रख लें और खाद ज़रूर दे दें। इसमें आपको क्या करना है, आठ से दस इंच का यदि कंटेनर है तो एक चम्मच आप Vermicopost और एक चम्मच neem khali और कम से कम दस से बारह दाने डीएपी के मिला लीजिए और इसे पौधे में डाल दीजिए। उसके बाद आप इसे एक महीने बाद ही रिपीट करेंगे, इसे पंद्रह पंद्रह दिनों पर रिपीट नहीं करना है। इससे एक तो क्या होगा कि neem khali से पौधे में फंगस नहीं लगेगी और स्टेम जिनकी सूख रही है उससे राहत हो जाएगी। और और डीएपी और वर्मी कंपोस्ट एक ज़रूरी खाद है। वर्मी कंपोस्ट की जगह पे आप चाहें तो काउडंग मैन्योर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इन तीनों चीज़ों को ख़रीदने का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है तो वो यदि आप चाहें तो ख़रीद सकते हैं। इसे देने के बाद आप बरसात के पानी में रख सकते हैं अपने पौधे को, यदि आपके यहाँ बारिश हो रही है तो। थोड़ी सी सॉइल ड्राई हो तो खाद देना ज़्यादा बेहतर रहता है। और मेरे जिन व्यूअर का ये मैसेज आ रहा है कि गुलाब ग्रो होने लगा था मतलब सेमी वुड कटिंग हमने लगाया था और ग्रो होने लगा था और अब डंडियाँ काली पड़ रही हैं तो लगातार बारिश की वजह से ऐसा हो रहा है। अब बारिश के पानी से हटा लीजिए और पौधे को खाद दे करके ऐसे जगह पे रखिए जहाँ डायरेक्ट सनलाइट भी ना हो और आ, मिट्टी जो है सूखने का मौका मिले। देखिए ये जो बटन रोज़ था इस तरीके से फ्लावरिंग करता है। अब आपके पौधे पर ये खाद देने के बाद से न्यू शूट्स इस तरीके से बेसल शूट्स आना शुरू हो जाएँगे और उसके बाद फ्लावरिंग भी आप अर्ली स्टेज में ही फ्लावरिंग ले पाएँगे। यदि मानसून में आप अच्छे से फ़ीड कर देते हैं अपने पौधे को। यदि जिनको ट्रिमिंग या फिर कटिंग करनी है तो ये सही टाइम है। डीप कटिंग कर सकते हैं, रिपॉटिंग कर सकते हैं और ट्रिमिंग कर सकते हैं। जैसा कि हम सब जानते हैं कि गुलाब को एसिडिक सॉइल पसंद है तो एसिडिक बनाने के लिए हर एक पंद्रह पंद्रह दिनों पे ये बस आधे चम्मच आपको चाय पत्ती देना है। इस जगह पे यूज़ टी लीफ ले सकते हैं, मैंने फ्रेश लिया है। घर में जो चाय बनती है उसके बाद चाय पत्ती को अच्छे से वॉश कर लीजिए, सुखा लीजिए ताकि मिल्क के पार्टिकल्स उसमें से हट जाएँ और उसके बाद उस चाय पत्ती को एक चम्मच आप पंद्रह दिनों पर गमले में डायरेक्ट डाल दीजिए, इसका रिज़ल्ट हमेशा आपको अच्छा मिलेगा। दूसरा जो तरीका है बनाने का, आप एक चम्मच चाय पत्ती लीजिए और एक केले के छिलके का हिसाब लगा लीजिए एक गमले पर और इसे कम से कम पाँच सात घंटे के लिए पानी में भिगो करके छोड़ दीजिए। फिर इसके पानी को आप गुलाब पर यूज़ कीजिए। ये तब यदि आपको लगता है कि लगातार बारिश हो रही है तो कब इस्तेमाल करें हम लिक्विड को, तो लिक्विड फॉर्म में ना इस्तेमाल करके आप सॉइल को हटा करके, जैसे मैं अक्सर बताती हूँ, केले के छिलके को कट करके सॉइल में दबा दीजिए और चायपत्ती ऊपर से डाल करके आप फ्रेश सॉइल भर दीजिए और छोड़ दीजिए। जितनी बार बरसात का पानी इसमें जाएगा बहुत जल्दी ये डिकम्पोज हो जाएगा और सॉइल में मिल जाएगा। कोई फंगस वगैरह भी इससे क्रिएट नहीं होता है, बहुत जल्दी डिकम्पोज हो जाता है ये आपके गमले में। आप चाहें तो ये एक्सपेरिमेंट करके देख सकते हैं। अब बात करते हैं कि धूप कितनी देनी है। देखिए, यदि आपके यहाँ धूप आ रही है तो गुलाब को अभी आप पूरे दिन के सनलाइट में रख सकते हैं, लेकिन जैसे ही आपको लगता है कि धूप तेज़ है, मतलब आप धूप में यदि खड़े हो रहे हैं और आपको ये धूप सहन नहीं हो रही है, मतलब तेज़ धूप है, तो वैसे में आप गुलाब को ना रखें, गुलाब को हटा करके वापस शेड में रख दें। इस तरीके से आप ध्यान रखेंगे तो ज़रूर आप अपने गुलाब के पौधे पर इस बार ज़्यादा से ज़्यादा फ्लावरिंग ले पाएंगे। एक चीज़ और है कि यदि पहले से फंगस लग चुका है पौधे में तो आप थोड़ा सा लौंग के पानी को इस्तेमाल करके देखिए। तीन चार लौंग ले लीजिए, पानी में बॉयल कीजिए, उसे छान कर और स्प्रे कर दीजिए, इससे राहत हो जाएगा।